तो अज़ीज़ बच्चों, अब हम भारत के पड़ोसी मुल्क श्रीलंका के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। पड़ोसी मुल्क श्रीलंका से भारत के दोस्ताना ताल्लुकात रहे हैं। श्रीलंका के तमिल लोग और श्रीलंका की सरकार के माबैन तनाज़े के सबब सन 1985 के बाद श्रीलंका में सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हो गया था। उस वक्त श्रीलंका की हुकूमत के ताउन के लिए भारत ने अमन फ़ौज रवाना की थी। समंदरी इलाके में हिफाजत के नुक्ता नज़र से श्रीलंका के साथ दोस्ताना ताल्लुकात अहमियत के हामिल है। नेपाल। नेपाल और भूटान चारों तरफ से पहाड़ों से घिरे हुए मुल्क है। इनकी सरहदें भारत और चीन से मिली हुई हैं। भारत और नेपाल के दोस्ताना ताल्लुकात की बुनियाद सन 1950 में भारत नेपाल मुआहिदे के ज़रिए रखी गई। इस मुआहिदे की रू से नेपाल के शहरियों को भारत में दाखिले के साथ साथ नौकरी और तिजारत की भी आज़ादी दी गई। नेपाल में शाही हुकूमत हुआ करती थी। प्यारे बच्चों, 1990 में नेपाल ने जमहूरियत की सिमत पेश रफ्त की। माशी तरक्की, बुनियादी सहूलियात, ग़िज़ाई अशिया, तिजारत और बिजली के लिए नेपाल पूरी तरह भारत पर मुनहसर है।